नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे, अगर आप S B I A T M card से Driving licence का फ़ीस payment कर रहे हैं और आपका पेमेंट फेल्ड हो जा रहा है तो आपको क्या करना चाहिए जिससे आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाए, इस video में बताने वाला हूँ। video को लास्ट तक देखें। अगर आप इस video को लास्ट तक देखते हैं तो आपका Problem hundred one percent solve हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपका driving licence payment failed problem solve हो जाता है तो प्लीज़ इस video को लाइक ज़रूर कर देना। आप चैनल को सब्सक्राइब करना या मत करना, लेकिन video को लाइक ज़रूर कर देना। हो सके तो एक कमेंट करके ज़रूर बताना Problem solve हुआ या नहीं। ये Problem दोस्तों मेरे साथ भी हुआ था। मैंने इस Problem को कैसे सॉल्व किया और आपको कैसे इस Problem को सॉल्व करना है, चलिए बताता हूँ। सबसे पहले प्ले स्टोर से Yono S B I app को डाउनलोड कर लेना है और अकाउंट बना लेना है। अगर आपको Yono S B I app में अकाउंट बनाना नहीं आता तो इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा हूँ। लिंक पर क्लिक करके आप video देख लीजिए। video देखने के बाद आप आसानी से Yono S B I app में अकाउंट बना पाएंगे। अगर आप पहले से ही अकाउंट बनाए हैं तो यहाँ पर लॉगिन एम पिन डालकर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको कार्ड्स का सेक्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद माय डेबिट कार्ड्स पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड आ जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मैनेज यूजेज एंड लिमिट, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में यहाँ पर देखने को मिलेगा ई कॉमर्स ट्रांजैक्शन, इसे यहाँ से इनेबल कर देना है और सेव चेंज पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव चेंज पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर डालना है और सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे usage and limit update successful हो जाएगा। आपको ओके पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद दोस्तों अब आप Driving licence का फ़ीस payment करिए, आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको लाइव प्रूफ payment करके भी दिखा देते हैं। यहाँ पर मैं स्टेट बैंक का डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ और कंफर्म पर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं अपने एटीएम कार्ड का पूरा डिटेल्स डाल देता हूँ और पे नाउ पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही मैंने पे पर क्लिक किया, हमारे मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया। ओटीपी डालकर जैसे ही मैंने मेक पेमेंट पर क्लिक किया, हमारा पेमेंट सक्सेसफुल हो गया। सो दोस्तों, इस तरह से आप इस Problem को सॉल्व कर सकते हैं और आसानी से Driving licence का फ़ीस payment कर सकते हैं।